नमस्कार दोस्तों जाई भोलेनात। तुलाराशी बालों श्वागत याँप शभी का हमारे योट्यूब सेनल में दोस्तों कैसी हैं आप शभी। उम्मिद करते हैं कि आप शभी बहुत अच्छे हूंगी। और माताराणी से प्रार्थना करते हैं कि आप अपनी जभनकाल मे दिन दोगने रात सोगने तरक्की करे तुलाराशि वालो क्यों परिशान हो बेटा किश्मत अब आपकी बलट सुपी है रातो रात जिन्दगी में हरकंप मसेगा जीहा दोस्तों रातो रात आपकी जिन्दगी बदलने वाली है जी हाँ तुलाराशी वालों हम आप सभी को बता दे आज की यह वीडियो जो भी नजर अंदाज करेगा दोस्तों वो जिंदगी भर पस्ताएगा जी हाँ दोस्तों क्योंकि तुलाराशी वालों आज की यह वीडियो महत पुर्ण ग्रह गोसर के आधहर पर बनाया गया है ऐसे में दोस्तों हमारी आप से दोनों हाथ जोड़कर बेनती है कि आप इस वीडियो को बिलकुल अंत तक रेखेगा तुलाराशी वालों आप सभी को बता दें कि इस वीडियो को देखने के बाद आपके जीवन जीने की एक नई उम्मित जाग उठेगी जी हाँ तुलाराशी वालों क्योंकि दोस्तों आज की यह वीडियो में बताई गई सभी बातें 100% आपके जीवन में बैठने वाली है जी हाँ दोस्तों हम आप सभी को बताना चाहेंगे कि आपके मन में बहुत दिनों से एक सवाल उड़ता होगा कि आप सोचते भी होंगे कि बाकी और भी रासियों को छोड़कर केबल हमारे ही साथ ऐसा क्यों होता है प्रभू हमारे जीवनकाल में इतनी दुख दर्द क्यों मिलता है क्यों परिसानियों का शामना करना पड़ता है उन लोगों के लिए एक रहस मैं बात बता रहा हूँ जरा ध्यान से सुनियेगा जिस बाग में माली नहीं होती है वे बाग बहुत ही जल्द उजड़ लाती है अगर आपके जीवन में हर मोड पर ठूकर खा रहे हैं बहुत मुश्किल परिसानियों का सामना करना पड़ रहा है तो समझ लिजिए उस उपर वाले प्रमात्मा का हाथ आपके सर पर है क्योंकि तुरारासी वालों वे आपको हर एक मोड पर चतावनी दे रहे हैं शतर्क कर रहे हैं कि यह रास्ता आपके लिए सही नहीं है आगे जल कर आपको कहीं बहुत ज़्यादा दिक्कत ना हो जाए बहुत ज़्यादा परिसानी ना हो जाए इसलिए तुरारासी वालों पहले से ही वो आपको शर्चित कर देते हैं देखिए तुरारासी वालों जो आसानी से मिल जाता है वो हमेशा तक नहीं चलता है लेकिन जो हमेशा तक मिलता है याद रखना वो आसानी से नहीं मिलता है तो लारासी वालों यहाँ पर अब आपके मन में सवाल जरूर उठ रहा होगा कि आपके आस पडोश में बिना महनत किये ही बिना परिस्रम किये ही कैसे उन्हें सब कुछ मिल गया देखिए दोस्तों शौट रास्ते में चलना बहुत आसान होता है लेकिन आगे चलकर ऐसी खाही में गिरजाते हैं जहां से उठना शंभव नहीं होता है अगर वह कुछ समय के लिए आगे बढ़ भी गई हैं उनके पास सब कुछ हो भी गया है तो वह कुछ समय के लिए है एक जी हाँ दोस्तों वीडियो और भी जालक गंभीर होएं वाली है वीडियो में हमारे साथ बिल्कुल अंत तक बने रहेगा तोलारासी वालों आपको कुछ मुल मंत्र भी बताएंगे मुल शुत्र भी बताएंगे जो कि आपको अपने जीवन में कैसे काम्याब होनी है और कि इस तरह से सफलता प्राफ्ट करनी है परंतु उच से पहले मालक्षमी के जो भी सच्चे भक्त हैं वे अभी के अभी वीडियो को लाइक करें और नीचे दिये गए श्रधा पुर्वक्त कमेंट बॉक्ष में लिखें जय माददी आईए दोस्तों बात करते हैं तुलाराशी बालों ग्रह गोचर शकारतमक बना हुआ है और दोनों ही अभी आपके पक्ष में हैं आपको बताना चाहेंगे कि तुलाराशी बालों नौकरी की तलास कर रहे हैं तो अपने आत्मों विश्वास में कमी नोहन दे जल्द ही सफलता मिलेगी क्योंकि दोस्तों बहुत बड़ काम्याबी बहुत बड़ी खुश खबरी आपका बेसबरी से इंतजार कर रही है इसके उपरांत आपके लिए जो समय होंगी आपके दिन चर्या के लिए जो समय होंगी जो जातक कारिक शित्र में काम कर रहे हैं उन्हें अभी बहुत बड़ी सफलता हाथ लगने वाली है ल आपको काफी ज्यादा लाब होगा वहीं दोस्तों आपके लिए जो समय होगी आपके दिन चर्या के लिए जो समय होगी आपको काम का कोई नया अवसर या आइडियाज मिलेगा इससे आपके कारिक्षित्र की दिशा बदल सकती है और इससे आपको काफी ज्यादा लाब होगा और पूरा घर काफी ज़्यादा खुश रहेगा इसके उपरांथ आपके लिजो समय होंगे विदेश जात्रा का प्रग्राम बन शकता है धन प्राप्ति और परिवारिक सोदों के मामले में दिन काफी अच्छा है, काफी बढ़िया है लेकिन नीजी जीबन में कुछ परिसानिया हो सकती है कारिक संबंधित कोई भी अच्छा समाचार मिलने से आसार बने हुई है जिससे आपके बिगड़े हुए काम बनने लगेंगी जो काम कुछ दिनों से करना चाह रहे थी और वह करने में आपको काफी ज़्यादा सफलता मिलेगी इसके उपरांथ अपनी महनत में कोई कमी नो हने दे जितनी ज़्यादा महनत करेंगे उतनी बड़ी काम्यावी आपको प्राप्त होगा इसके उपरांथ आपके लिजो समय होंगे आप अपना आपा मत खोईएगा और आप जो सोच विचार रख रहे हैं बहुत ही पॉजिटिव है बहुत अच्छा है इसके द्वारा आपको बड़ी-बड़ी काम्यावी बड़ी-बड़ी सफलता मिल सकती है इसके उपरांथ आपके लिजो समय होंगे नए प्रजेक्ट मिलने के आशार बने हैं जिससे धनलाव होशकता है अपनी महनत में कोई भी कमी इस समय कोई भी कशर ना रहने दे तो आपको बड़ी सफलता आसानी से मिलेगा इसके उपरांथ आपके लिजो समय होंगे आपके लिए काफी महनत पुर्ण है और अपने जिम्मेदारियों के प्रती शचित आपको रहना होगा जो जिम्मेदारी आपको दिया जा रहा है उसको आपको बखुबी तरीकी से निभाना है उन्हें पूरे समरपन से निभाना है इससे आपके जीमन की एक रुके हुए काम बनने लगेंगे और कोई परिसानी चल रही है तो जल्द ही हल भी आपको मिलेगा वही दोस्तों आप के लिए जो समय होंगे मिध्यारथी के लिए जो समय होंगे देखे दिन काफी अच्छा दिन है परिक्षा में अच्छा फल मि देना है वही दोस्तों आपके लिए जो समय होगे आपके केरियर शित्र में जो है अटके हुए काम जल्द ही समपन होगी धनलाब के योग भी बन रही हैं नौकरी के सलती अस्थान परिवर्तन होशकता है जो आपके लिए लाभकारी सिद्ध होगा वही दोस्तों आपके लिए जो समय होंगी आपके दिन चर्या के लिए जो समय होंगी आप जैसे भी हैं वैसे ही रहें और जिस तरह से आप कारी कर रहे हैं बिलकुल वैसे ही आपको कारी करने की जरूरत है आपको बस सफलता बहुत ही करीब आ चुकी है और सफलता मिलने ही वाली है किसी और से जो है ब्रहमजाल में अभी आप ना फशे अगर कोई उची उची बड़ी बातें कर रहे हैं तो उनके पीछे कोई राज होगा जरा बज़के रहिएगा और उस पर अमल करने के बाद ही उस पर चलिएगा तो अभी आपके लिए अच्छा रहेगा आप अगर अपने तुलना दूसरों से करेंगे तो खुद ही परिसान होंगी और लोग भी इनका गलत फायदा भी उठा लेगा देखिए आपका फोकस खराब होगा और इसका असर आपके काम और नीजी जिवन पर भी पढ़ सकता है आपको अपने कौशल को पहसान करना है और उस पर जो है योग करना है उसे बढ़ाई और अपनी कामियों को जाकर उन्हें दूर करने का प्रयास करें आपके लिए जो है बेटर रहेगा वही दोस्तों कारिक शित्र में अपनी तुल करते रहें आपको जो है बड़ी काम्यावी मिलेगी वही दोस्तों परिवार में किसी रिस्तिदार के साथ कुछ अन्बन हो शकता है शितारे कहते हैं इस समय गलत फहमी की संभावनाई बन रही है एक दूसरे पर भरुशा रखिएगा और जोटी मोडी बातों को नजर प्रिया जनों से पूरा सहयोग मिलेगा और आपको काफी जाधा लाव होगा दोस्तों उम्मीद करते हैं जानकारिया आपको अच्छी लगी होगी अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें दोस्तों से सेर करें और सच्चे मन से कमेंट बॉक्ष में जै माता दी अवस्य लिखेगा दोस्तों अपना किमती वक्त देने के लिए और इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद मातारानी आपको स्वस्त रखे पूरे परिवार को ख खुश रखी धन्यवाद